सभी को नमस्कार। एक लोक प्रचलित आभाणक या कहावत में यह कहा गया है कि जेवर, जोरू और ज़मीन इन तीन जकारों के कारण पुरुष समाज में कलह, युद्ध और द्वंद्व हुआ करते हैं। सोना, चांदी, रुपया, पैसा, जेवर, जोरू, स्त्री और ज़मीन, भूमि, इनके कारण युद्ध होते हैं। अनेक युद्ध, अनेक लड़ाइयाँ दो पुरुषों में, कुटुंब कबीलों में, समाज में, देशों में इन कारणों से हुआ करती हैं। पुरुष की लिप्सा धन के लिए, स्त्री के लिए, भूमि के लिए वह कलह, द्वंद्व और युद्धों का कारण बनती है। स्त्री के लिए जब युद्ध होता है तो यह भी होता है कि स्त्री तो अलग हो जाती है और जो युद्ध करते हैं वे एक दूसरे को नष्ट करते हैं। इसके दृष्टांत के लिए एक अच्छी कथा, रोचक कथा पुराणों में बताई जाती है और उससे एक मुहावरा या न्याय चल पड़ा है संस्कृत में, सुन्दोपसुन्द न्याय। सुंद और उपसुंद नाम के दो असुर भाई थे। दोनों में बड़ा प्रेम था। एक बार एक अप्सरा पर दोनों एक साथ आसक्त हो गए और दोनों में युद्ध हुआ कि कौन, दोनों में कलह हुआ कि कौन इसको प्राप्त करेगा। दोनों उसके लिए झगड़ने लगे। अप्सरा तो दूर खड़ी देखती रही। दोनों ने एक दूसरे को नष्ट कर दिया। दोनों ही मारे गए उस युद्ध में। इसलिए जो लोग स्त्री के लिए या अन्य किसी कारण से एक ही कुटुंब के लोग एक दूसरे से कलह करके, युद्ध करके परिवार को नष्ट करते हैं, स्वयं नष्ट होते हैं, सर्वनाश करते हैं, उसके लिए यह दृष्टांत सुन्दोपसुन्द न्याय का दिया जाता है। यह तो सुन्दोपसुन्द न्याय में तो बड़ा सर्वनाश हुआ, पर महाभारत में स्त्री के लिए लड़ाई या लड़की के लिए लड़ाई का एक सुंदर प्रसंग आया है और सभा पर्व और उद्योग पर्व, इन दो पर्वों में विदुर उसको सुनाते हैं। दोनों ही स्थानों पर प्रसंग भिन्न है, अभिप्राय भिन्न है। सभा पर्व में तो द्रौपदी ने प्रश्न उठाया है कि मुझे दाव पर जो लगा दिया युधिष्ठिर ने वह उचित था या नहीं, और विकर्ण ने खड़े होकर के कहा कि द्रौपदी जो प्रश्न कर रही है वह उचित है, उसका पक्ष उचित है, उसे दाव पर लगाया जाना उचित नहीं था। उसके पास विधि सम्मत, धर्म सम्मत प्रमाण है कि युधिष्ठिर चूँकि दास हो चुके थे, उनको अधिकार नहीं था उसे जुए में दाव पर लगाना, इसलिए द्रौपदी हारी नहीं गई है और उसके साथ इस प्रकार का कोई दुर्व्यवहार नहीं किया जा सकता है, वह दासी नहीं हुई है। यह प्रश्न द्रौपदी उठाती है सभा के बीच में। <clears throat> विकर्ण कहते हैं कि आप लोग सब ज्ञानी हैं, उत्तर दी, दी उत्तर दीजिए, मैं समझता हूँ कि द्रौपदी उचित कह रही है। उसको डपट कर दुर्योधन आदि चुप कर देते हैं, तब विदुर खड़े होते हैं और वे सभा का लक्षण बताते हैं, सभासदों के दायित्वों के बारे में बात करते हैं कि यह धर्म सभा है और आप लोग सब धर्मासन पर विराजमान हैं, कौरव सभा के लोग। यदि सभा में मध्यस्थ जन, जूरी जिनको कह सकते हैं, वो यदि उचित निर्णय नहीं करते हैं तो वे कितने बड़े पाप के भागी होते हैं, इसको बताने के लिए वे यह कथा सुनाते हैं। यह सभा पर्व में कथा इस प्रकार से आई है। विदुर कहते हैं कि अंगिरा के पुत्र विरोचन, अंगिरा के पुत्र सुधन्वा और प्रहलाद के पुत्र विरोचन में विवाद हो गया और प्रहलाद का संवाद हुआ दोनों से। उसकी यह कथा है, प्रहलादो नाम दैत्येंद्रस्तस्य पुत्रो विरोचन। सभा पर्व में कहा गया है, प्रहलाद नाम के दैत्येंद्र थे, उनके पुत्र थे विरोचन। सभा पर्व के इकसठवें अध्याय का अट्ठावनवां श्लोक है और उनसठवें में कहा गया कि कन्या है तो रांगिरसम सुधन्वान उपाद्रवत। विरोचन का कन्या के लिए अंगिरा के पुत्र सुधन्वा से कलह हो गया। लड़की थी, उसका नाम उद्योग पर्व में केशिनी बताया है, सुंदरी थी, दोनों ही उस पर आसक्त थे, दोनों उससे मिलते थे। उद्योग पर्व में थोड़ी और रोचक कथा है कि क्या उसने कह दिया, उससे दोनों, उससे विशेष रूप से प्रहलाद का पुत्र विरोचन तो तिलमिला उठा। पर यहाँ पर जो सभा पर्व में कथा है उसमें विदुर यही कहते हैं कि कन्या के लिए सुधन्वा से उसका झगड़ा हुआ। अहम जायान अहम जायान इति कन्येप्सया तदा तयोर देवन मत्रासीत प्राणयोरिति न श्रुतम। मैं बड़ा हूँ, मैं बड़ा हूँ और मुझे यह कन्या प्राप्त होनी चाहिए। कन्या की ईर्ष्या से दोनों में यह संघर्ष हुआ और प्राणों का पण लगाया, देवन या पण, शर्त प्राणों की कि जो श्रेष्ठ स्तर साबित नहीं होगा, जायान या अधिक उत्तम साबित नहीं होगा, उसको जान देनी पड़ेगी। और केशिनी जो कन्या है वह तो जो श्रेष्ठ सिद्ध होगा उसको प्राप्त होगी ही। तो यह विवाद हुआ दोनों में। दोनों प्रहलाद के पास गए। सभा पर्व में जो कथा विदुर सुनाते हैं उसमें इतना ही है कि दोनों प्रहलाद के पास गए। पर उद्योग पर्व में जो कथा सुनाते हैं उसमें केशिनी के पास एक बार विरोचन गए और केशिनी ने कहा कि यह पर्यंक जो उच्च आसन है यह तो सुधन्वा के लिए है, अंगिरा के पुत्र सुधन्वा के लिए है, इस पर तुम नहीं बैठोगे। विरोचन को बुरा लगा, उसने कहा कि सुधन्वा क्या है और जिस आसन पर वो मैं जिस आसन पर वो बैठता है मैं उस आसन पर बैठ सकता हूँ। मेरे पिता सम्राट हैं, असुर असुर राज्य है, धन और ऐश्वर्य मेरे पास है। केशिनी ने कहा कि धन ऐश्वर्य संपदा राज्य तुम्हारे पास होगा, पर अंगिरा के पुत्र सुधन्वा इस आसन पर बैठते हैं, इसलिए तुम इस पर नहीं बैठोगे। तब तिलमिला उठे विरोचन और उन्होंने कहा कि कल सुधन्वा को आने दो, उससे मैं पूछूँगा कि कैसे वो श्रेष्ठ है। अगले दिन फिर गए सुधन्वा वहां आए, दोनों में विवाद हो गया। विरोचन ने पूछा कि कौन श्रेष्ठ है, कौन जायान है, इसके लिए किसी को मध्यस्थ बनाओ, जूरी बनाओ। तो सुधन्वा ने कहा कि तुम्हारे पिता प्रहलाद ही निर्णय करेंगे। जिस प्रकार से शंकराचार्य और मंडन मिश्र में शास्त्रार्थ हुआ, तो मंडन मिश्र ने पूछा कि कौन मध्यस्थ होगा, निर्णय कौन देगा, जूरी जिसको कहते हैं वो कौन होगा। तो शंकराचार्य ने कहा कि और कोई नहीं है तो आपकी पत्नी भामती, वो निर्णय हों, निर्णायक होंगी, वो मध्यस्थ होंगी। अब सुधन्वा को इतना विश्वास है कि प्रहलाद बहुत न्यायप्रिय हैं, भले ही वे विरोचन के पिता हैं जो कि मेरा प्रतिद्वंद्वी है, उन्होंने भी ये चाल चली, ठीक है तुम्हारे ही पिता को मध्यस्थ बनाते हैं और देखते हो क्या कहते हैं। सुधन्वा बड़े तेजस्वी थे, वो जानते थे कि प्रहलाद अन्यथा कुछ नहीं कह सकते। इस प्रकार से दोनों में विवाद हुआ। प्रहलाद के पास दोनों गए। सभा पर्व के बासठवें श्लोक में कहा है, सवै विवदनात् भीता सुधन्वानम व्यलोकयत। दोनों ने जब जाकर के कहा प्रहलाद से कि जायान का आवयोर एका प्रश्नम ब्रूहि माम ऋषा, हमारा आप दो, आ, हम दोनों का आपसे प्रश्न है कि हम दोनों में कौन अधिक उत्तम है, कौन जायान या अधिक अच्छा है, बेहतर है, इसका उत्तर आप दीजिए, झूठ आप नहीं कहेंगे।
और प्रहलाद ने सुधन्वा की तरफ़ देखा। सुधन्वा तेज से देदीप्यमान थे। सवई विवदनात् भीता सुधन्वानम व्यलोकयत। उस विवाद से तो घबरा करके प्रहलाद ने सुधन्वा की ओर देखा। तम सुधन्वा ब्रवीत क्रुद्धो ब्रह्म दंड इव ज्वलन। ब्रह्मदंड की तरह से जलते हुए दैदीप्यमान तेज से सुधन्वा ने क्रुद्ध होकर के उससे कहा, प्रहलाद से जो दैत्यराज थे, यदि वै वक्षसि मृषा प्रहलादाथ न वक्षसि, शतधा ते शिरो वज्री वज्रेण प्रहरिष्यति। हे प्रहलाद, यदि तुम झूठ कहोगे, जो उत्तम या जायान नहीं है, उसको तुम अधिक उत्तम बता दोगे, बेहतर बता दोगे, या चुप रह जाओगे कि हमें कुछ नहीं करना, तुम लोग निपटो। सेफ़ गेम प्ले करते हैं कि हम तो चुप रहेंगे। दोनों ही स्थितियों में वज्री या इंद्र वज्र से तुम्हारे मस्तक पर प्रहार करके सौ टुकड़े कर देंगे। यह सुनकर के प्रहलाद तो पीपल के पत्ते की तरह कांपने ले गए, कांपने लग गए। यह चौसठवें श्लोक में सभा पर्व के इस अध्याय में कहा गया है, सुधन्वना तथोक्त सन व्यथितो व्यथितोष व्यथितोष्वत्थ पर्णवत जगाम कश्यपम दैत्य परिप्रष्टुम महोजसम। उन्होंने कहा कि हम अपने से ज़्यादा बड़े ज्ञानी से पूछ करके आते हैं। वे कश्यप ऋषि के पास चले गए दैत्यराज प्रहलाद, जो कि भागवत में कितने बड़े भक्त और ज्ञानी हैं। महाभारत में वो ऐसे नहीं है, दैत्यराज है, प्रतापी हैं। सुधन्वा ने जब इस प्रकार से कहा तो व्यथित होकर के पीपल के पत्ते की तरह कांपते हुए कश्यप ऋषि के पास दैत्यराज प्रहलाद गए और उनसे उन्होंने पूछा। यह नहीं पूछा कि आप बता दीजिए कि दोनों लड़कों में कौन अच्छा है। वो तो जानते थे कि कौन अच्छा है। वो ये जानने के लिए गए कि अगर मैं झूठ कह दूँगा या चुप रह जाऊँगा तो क्या दंड मेरे लिए होगा, जैसा ये कह रहा है। त्वं वै धर्मस्य विज्ञाता दैवस्याह देवस्येहासुरस्य च ब्राह्मणस्य महाप्राज्ञ धर्म कृच्छ्रमिदं शृणु। धर्म कृच्छ्र में मैं पड़ गया हूँ, धर्म संकट मेरे पास है, मेरे सामने आ गया है। आप धर्म के ज्ञाता हैं और भाग्य के को जानते हैं, जो असुरों का भाग्य है उसको जानते हैं। मेरा प्रश्न यह है कि कोई प्रश्न यदि करता है मध्यस्थ बना करके, यो वही प्रश्नम न विब्रूयात विततम वापि निर्दिश निर्दिशेत, जो प्रश्न का उत्तर नहीं देता या झूठ बोलता है मध्यस्थ होने पर, के वै तस्य परे लोकास्तन्ममा चक्षु पृच्छतः, उसके लिए क्या दंड होता है परलोक में, यह आप बताइए। कश्यप ने कहा सड़सठवें श्लोक में।
सभा पर्व के इकसठवें अध्याय के। जानन्न विब्रुवन प्रश्नम कामात् क्रोधात् तथा भयात् सहस्रम वारुणान पाषाण आत्मनि प्रतिमुंचति। प्रश्न का उत्तर जो समझता है कि क्या मुझे कहना है और मध्यस्थ बनाया गया है, काम के कारण, क्रोध के कारण या भय के कारण, यदि वह नहीं उत्तर देता है, चुप रहता है, झूठा उत्तर देता है, दोनों ही स्थितियों में वरुण के सौ पाशों से वह जकड़ा जाएगा, उनसे वह छूट नहीं पाएगा, क्योंकि एक सौ पाशों से जकड़ा जाएगा और एक संवत्सर पूरा होने पर एक पाश टूटेगा। इस तरह से एक एक साल में एक एक पाश उसका टूटेगा। इसलिए सत्य कहना चाहिए, जो भी मध्यस्थ या जूरी हो, न्यायालय में, सभा में, धर्म सभा में। विदुर ने बहुत सुंदर ढंग से अंत में कहा कि विद्धो धर्मो यधर्मेण सभाम यत्र प्रपद्यते, न चास्य शल्यम क्रंतन्ति विद्धास्तत्र सभासदः। जहाँ धर्म अधर्म में गुथ गया है, यह प्रश्न ऐसा उपस्थित हो गया है कि धर्म के साथ अधर्म गुथा हुआ है, जो द्रौपदी प्रश्न कर रही है उसमें, उस शल्य से विद्ध हैं सभासद और उनको उस शल्य से मुक्त होना पड़ेगा। क्या क्या उनका होगा ये सब बताते हैं। इस प्रकार से जिसने पाप किया है उसको तो पाप लगता ही है, लेकिन सभासद जो निर्णय नहीं देते हैं उनको भी इसी प्रकार से पाप लगेगा। इतना सब बता करके अंगिरा ऋषि कहते हैं, विततम तु वदेयुर्ये धर्मम प्रहलाद पृच्छते इष्टापूर्तम च ते घ्नन्ति सप्त चैव परावरान। जो झूठ कहते हैं धर्म का प्रश्न पूछने पर धर्मज्ञ लोग, वे अपने इष्टापूर्त का हनन करते हैं, जितने भी पुण्य कार्य हैं उनका हनन करते हैं, और सात लोक उनके पर और अवर लोक उनके नष्ट होते हैं। और भी उनके लिए जो कुछ सजाएँ दंड उनको प्राप्त होते हैं, पतिविहीन स्त्री को जो दुख भोगना पड़ता है, सार्थ से, कारवां से, काफिले से बिछड़े हुए वणिक को जो भोगना पड़ता है, इस प्रकार से दुख भोगना पड़ता है, साक्षियों का मारा जो व्यक्ति होता है उसको इस प्रकार से दुख होता है, यह बताते हैं। इतनी कथा सुना करके विदुर बताते हैं कि कश्यप ने जो समझाया उससे प्रहलाद समझ गए कि हमको मध्यस्थ बना लिया गया है, मध्यस्थ होना हमने स्वीकार कर लिया, तब हम बच नहीं सकते, हमको सत्य कहना पड़ेगा। उन्होंने प्रहलाद से कहा कि श्रेयान सुधरवा, श्रेयान सुधन सुधन्वा तत्तो वै मत्तः श्रेयांस तथांगिराः।
हे विरोचन, तुमसे सुधन्वा अधिक श्रेय, तुमसे सुधन्वा अधिक श्रेष्ठ हैं, अधिक उत्तम हैं, जायान हैं, बेहतर हैं। ठीक उसी तरह से जिस तरह से कि उनके पिता मुझसे अधिक अच्छे हैं और सुधन्वा की जो माता है वह तुम्हारी माता से अधिक अच्छी है। पूरा कुल इनके सब लोग हम सबसे अच्छे हैं। इसलिए अब तो बेटा विरोचन, तुम्हारे प्राणों का मालिक सुधन्वा है, क्योंकि तुमने शर्त या जो प्राणपण लगा दिया, इसी से प्राणपण या मुहावरा चल पड़ा। हिंदी में भी प्राणपण मुहावरे का प्रयोग होता है। प्राणों की बाजी लगाना, पण तम, पण का अर्थ तो बाजी लगाना है, लेकिन पण का अर्थ शर्त लगा करके, शर्त बद करके कोई आपस में अनुबंध करना, तो प्राणपण का अनुबंध इनमें हुआ कि जो हारेगा उसको प्राण अपने गंवाने पड़ेंगे। प्रहलाद ने एकदम बेबाक स्पष्ट कह दिया कि सुधन्वा अब तुम्हारे प्राणों का स्वामी है, वह तुम्हारे साथ जो करे। सुधन्वा ने कहा कि हमको यही तो देखना था कि आप सत्य कहते हैं या नहीं। पुत्र स्नेहम परित्यज्य यस्तम धर्मे प्रतिष्ठित। इकसठवें अध्याय के उन्यासीवें श्लोक में सुधन्वा कहते हैं कि पुत्र के स्नेह को त्याग करके धर्म में प्रतिष्ठित जो आप हुए, तो मैं छोड़ता हूं तुम्हारे पुत्र को। ये सौ साल जिए, मुझे कोई इससे द्वेष नहीं है। यह कथा सुना करके विदुर कहते हैं कि धर्म सबसे बड़ा है। धर्म के प्रश्न को धर्म सभा में, राज्यसभा में जहां कोई निर्णय किया जाने वाला हो, न्यायालय होता है, यह आज के जजेस के लिए भी है। तो यदि उत्तर नहीं सही बताते हैं, निर्णय सही नहीं देते हैं, तो ये ये सब कष्ट उनको झेलना पड़ेंगे। इसलिए कृष्णा या द्रौपदी ने जो प्रश्न पूछा है, हे सभासदों, उसका सत्य सत्य उत्तर दो, ऐसा कहते हैं विदुर। इकसठवें अध्याय में सभा पर्व में सत्ताईस श्लोकों में विदुर ने यह प्रसंग सुनाया है। केशिनी के लिए जो लड़ पड़े विरोचन और सुधन्वा, दो युवक एक सुंदरी के लिए, यह इकसठवें अध्याय के अंठावनवें श्लोक से उन्यासीवें श्लोक तक है। और यही प्रसंग विदुर धृतराष्ट्र को सुनाते हैं। तो थोड़ा सा सुनाते सुनाते कथानक में रंग कुछ बदल जाता है।
क्योंकि संदर्भ बदल जाता है। उद्योग पर्व के चौंतीसवें अध्याय में छठे श्लोक से इकतीसवें श्लोक तक छब्बीस श्लोकों में, वहाँ सत्ताईस श्लोकों में है, यहाँ छब्बीस श्लोकों में है, लेकिन पूरे श्लोक एकदम अलग हैं, पाठ बिल्कुल अलग है। यह उद्योग पर्व में वक्ता एक ही है, कहानी सुनाने वाला एक ही है, लेकिन पूरी परिस्थिति बदल गई है, श्रोता भिन्न भिन्न हो गए हैं, तो सुनाने का तरीका बदल जाता है, थोड़ा सा कथानक में भी जो घुमाव है वह दूसरा हो जाता है, उस, उस उसका जो बल है वह बदल जाता है। विदुर धृतराष्ट्र से ये कह रहे हैं कि आर्जव का अंगीकार कीजिए, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, शुद्ध हृदय, इन गुणों को अपनाइए। पांडवों से जो छल आप कर रहे हैं वो मत कीजिए। धृतराष्ट्र बड़े प्रसन्न होकर के कहते हैं कितने अच्छा बोल रहे हो, कहते जाओ कहते जाओ, लेकिन मन में उनके कपट है। अपने पुत्र दुर्योधन के लिए स्नेह के कारण पांडवों से छल जो किया जा रहा है उसको, उसका निवारण वे नहीं कर रहे हैं। विदुर उनको हितैषी होने के कारण बार बार समझा रहे हैं। तो धर्म को जानते हुए भी जो गलत निर्णय लेता है, गलत निर्णय का साथ देता है, आर्जव का परित्याग करता है, ऋजुता का जो सच्चा मार्ग है उसका, उसकी क्या गति होती है, इसको बताने के लिए यही कथा यहाँ भी सभा पर्व में जो विदुर ने सुनाई है उसको उद्योग पर्व में सुनाते हैं। और उसमें जो सभा पर्व में नहीं बताया वो बताते हैं कि केशिनी के पास एक बार, जैसा मैंने कहा कि गया विरोचन और केशी ने, केशिनी ने तो उसको बहुत बेबाक ढंग से बेधड़क कह दिया कि यह पर्यंक आसन जो है यह सुधन्वा के लिए है, अंगिरा के पुत्र सुधन्वा के लिए है। और जिस प्रकार से शर्मिष्ठा और देवयानी में कलह हो गया था और शर्मिष्ठा ने कहा कि मेरे पिता सम्राट हैं, तुम्हारे पिता उनके दास हैं, ऐसा ही कुछ गर्व प्रहलाद के पुत्र विरोचन को था। केशिनी जानती थी, <clears throat> उस गर्व को भी तोड़ना चाहती थी। उसने कह दिया कि नहीं, शासन पर मत बैठना, यह उनके लिए सुरक्षित रहता है। तो सुधन्वा बैठे तो नहीं, उन्होंने कहा कि आने दो उसको, मैं भी देखता हूँ, हम दोनों साथ साथ बैठेंगे, ठीक है, मेरे बराबर है, मेरा मित्र है, लेकिन वो बैठेगा तो मैं इस पर उसके साथ बैठ के दिखा दूँगा। केशरी ने कहा कि ठीक है, कल वह भी आएँगे, आएगा और तुम भी आ जाओ। दूसरे दिन दोनों पहुँचे और सुधन्वा उस पर बैठ गए। विरोचन जब बैठने लगे तो सुधन्वा ने कहा कि नहीं, तुम्हारे लिए आसन नहीं है। तब विवाद हुआ।
केशिनी ने कहा कि केशिनी ने कहा कि मैं निर्णय नहीं करूँगी कि तो दोनों में कौन उत्तम है। आप दोनों आपस में निर्णय कर लीजिए कि कौन उत्तम है और फिर दोनों को समझ में आता है तो दोनों सम आसन पर बैठे। यह उद्योग पर्व में प्राणपण से दोनों ने अनुबंध किया। जो कमतर साबित होगा उसको अपनी जान देना पड़ेगी। यह दोनों ने निर्णय किया। उसी प्रकार से दोनों विरोचन के पास, दोनों विरोचन और सुधन्वा प्रहलाद के पास गए। और थोड़ा सा अंतर जो आ जाता है यहाँ पर, जो कथा उद्योग पर्व में सुनाई गई है उसमें कि वहाँ पर प्रहलाद कश्यप ऋषि के पास पूछने नहीं जाते हैं। अब वही विदुर सुना रहे हैं, पर धृतराष्ट्र को सुना रहे हैं और सुधन्वा की तेजस्विता बताने के लिए सुना रहे हैं। थोड़ी सी कथा बदल देते हैं। एक ही घटना को दो लोगों ने जिन्होंने उस घटना को घटित होते हुए देखा है, वे उसको यदि सुनाते हैं कि कैसे हुई तो उनके बयान बदल जाते हैं, क्योंकि हर आदमी अपने अपने एंगल से, अपने अपने दृष्टिकोण से घटती हुई घटना को देखता है। लेकिन एक ही व्यक्ति जो प्रसंग हो चुका है उसको अलग-अलग समयों में, अलग-अलग संदर्भों में सुनाता है तो उसमें कुछ परिवर्तन हो जाता है। विदुर तो महाप्राज्ञ हैं, बड़े ज्ञानी हैं, तो वे कदाचित जानबूझकर परिवर्तन करते हैं, पर वक्ता एक ही हैं, यह सत्य है। प्रसंग बदल गए हैं। विरोचन कह करके आ जाते हैं केशिनी से कि ठीक है, कल उसको आने दो। और सुधन्वा जब पहुँचता है अगले दिन तो विरोचन उससे कहते हैं कि तुम्हारे लिए कोई फलक, कोई कूर्च, कोई ब्रसी, कोई दूसरा आसन लाया जाए। हे सुधन्वा, तुम मेरे साथ इस पर बैठने के अधिकारी नहीं हो। सुधन्वा कहते हैं कि तुम्हारे पिता भी मेरे पिता के नीचे बैठते हैं और तुम अभी बालक हो, सुख से पले हुए हो, ऐश्वर्य में पले हुए हो, तुम्हें ज्ञान नहीं है। बड़े तेजस्वी सुधन्वा इसमें हैं। पिता पिते समासीन उपासी तैव माम अधः, अपने पिता के लिए नहीं, अपने लिए कह रहे हैं कि तुम्हारे पिता तक जब मैं बैठा होता हूं तो नीचे बैठते हैं और तुम बच्चे हो, तुम नहीं समझते हो।
विरोचन कहते हैं कि हमारे पास इतनी संपदा है, हिरण्य सोना है, गायें हैं और इनकी शर्त लगा करके, इनकी बाजी लगा करके मैं तुम्हारे साथ ये द्वंद्व करता हूँ और प्रश्न हम करेंगे किसी जानकार से। प्रश्नम पृच्छा ये विदु, जो जानकार लोग हैं उनसे हम पूछेंगे और निर्णय हो जाएगा तो क्या बाजी लगाना है तुम बता दो। सोना, गायें और जो कुछ भी वित्त हमारे पास है उसकी बाजी लगा करके हम यह दांव खेलते हैं। सुधन्वा ने कहा कि सोना, गायें सब तुम अपने पास रखे रहो, हम तो दोनों प्राणपण से प्रश्न करते हैं। जान की बाजी लगा करके ये हम खेल खेलेंगे कि जो जीतेगा उसको दूसरे की जान लेने का अधिकार होगा। विरोचन ने पूछा कि किसके पास जाएँ तुम ही बताओ। ठीक है, प्राणों का पण कर लिया, मैंने भी मान लिया। मुझे देवताओं में विश्वास नहीं है, मुझे मनुष्यों में विश्वास नहीं है, मुझे तो दैत्यों में विश्वास है, ऐसा उसने कहा पंद्रहवें श्लोक में यहाँ पर सभा पर्व में। तो विरो, विरोचन के इस प्रश्न को सुन करके और पैंतीसवें अध्याय में उद्योग पर्व में सुधन्वा ने कहा कि तुम्हारे ही पिता के पास चलते हैं, यदि तुम्हें देवताओं में मनुष्यों में विश्वास नहीं है तो दैत्यों में विश्वास है तो दैत्यराज के ही पास चलो और प्राणों का पण रहेगा। और मुझे तो विश्वास है कि पुत्र के लिए भी दैत्यराज प्रहलाद झूठ नहीं कहेंगे। दोनों प्रहलाद के पास गए। प्रहलाद ने देखा कि दो आशीविष या नागों की तरह दोनों कलह करते हुए, फुफकारते हुए से साथ साथ चले आ रहे हैं। उन्होंने पूछा कि तुम लोग मित्र हो, साथ साथ रहते थे और इस तरह से क्या तुम लोगों में बात हो गई है? किम सहे चरितो न पुरा चरता सह, जिस तरह से पहले तुम लोग साथ साथ चलते थे वैसे क्यों नहीं, और ऐसे क्रुद्ध होकर के क्यों चले आ रहे हो? और विरोचन, मैं तुमसे पूछता हूं कि तुम्हारी मित्रता जो सुधन्वा से है उसका क्या हुआ? विरोचन ने कहा कि सुधन्वा से मेरी कोई मैत्री नहीं, हम लोगों ने प्राण का पण लगा करके और यह कलह किया है। इसलिए हे पिता, मैं आपसे पूछता हूं, इस प्रश्न का झूठ उत्तर मत दीजिएगा।
प्रहलाद ने कहा कि पहले सुधन्वा का सत्कार करो, मधुपर्क लाओ, जल लाओ। ब्रह्मज्ञानी है, ये आ गए हैं और गाय इनके लिए समर्पित हो। सुधन्वा ने कहा कि सब रहने दीजिए, अभी तो प्रश्न का निर्णय हो जाए। उदकम मधुपर्कम च पथ एवार्पितम मम। मार्ग में ही सब अर्पित हमने मान लिया कि हो गया है। हम तो प्रश्न कर रहे हैं, उसका सत्य उत्तर आप दीजिए। प्रहलाद ने कहा कि मेरे पुत्र के साथ आपका कलह है, दोनों ने प्राण का पण लगाया है। मैं पिता हूँ तो मुझे मध्यस्थ क्यों बनाते हो? तयोर विवदतो प्रश्नम कथम अस्मद विधो वदेत। आप दोनों में झगड़ा है और मेरा बेटा है उससे है तो मुझे क्यों मध्यस्थ बनाते हो? और किसी को बना लो। तो सुधन्वा ने कहा कि मध्यस्थ तो आपको बना लिया क्योंकि आपके पुत्र ने सहमति दी है और वो मान गया है, हम दोनों ने तय किया कि मध्यस्थ आप होंगे, अब आप नहीं बच सकते हैं। अथयो नैव प्रब्रूयात सत्यम वा यदि वानृतम एतत् सुधन्वन पृच्छामि दुर्विवक्ता, दुर्विवक्तास्म किम वसेत। तेईसवें श्लोक में, उद्योग पर्व के पैंतीसवें अध्याय में प्रहलाद पूछते हैं कि यह सुधन्वा, मैं आपसे ही पूछता हूँ कि मध्यस्थ बना लिए जाने पर जो सत्य नहीं कहे और झूठ कह दे, दुर्विवक्ता यदि है, गलत बोलने वाला यदि है तो उसकी क्या गति होगी? सुधन्वा उसकी गति बताते हैं कि अधिविन्ना स्त्री की जो गति होगी, अक्ष में पराजित की जो गति होगी, बाहर से अभितप्त अंग वालों की जो गति होगी, गलत कहने वाले की वह गति होगी, और जो बुभुक्षित की गति होती है बाहर दरवाजे पर नगर के रोक दिया गया है, उसकी ऐसी, उसकी जो गति होगी, वह गति उसकी होगी। इस प्रकार से और और उसको दंड प्राप्त होंगे। और सोने के लिए यदि झूठ बोलेगा लालच से तो उसकी यह गति होगी। अश्व के लिए यदि झूठ बोलेगा तो उसकी यह गति होगी। इस प्रकार से बताते हैं। आप झूठ बोलेंगे तो आपको यह सब दुर्गति प्राप्त होगी। फिर यहाँ उसी तरह से प्रहलाद कहते हैं कि हे विरोचन, मुझसे अंगिरा ऋषि अंगिरा ऋषि जिस प्रकार से श्रेष्ठ हैं और तुम्हारी माता से सुधन्वा की माता जिस प्रकार से श्रेष्ठ है, उसी प्रकार से यह सुधन्वा तुमसे श्रेष्ठ है। और अब यह सुधन्वा तुम्हारे प्राणों का ईश्वर है।
सुधनवा से भी कहते हैं कि मैंने अपना बेटा अब तुम्हें दे दिया, जो तुमको इसके साथ करना हो करो। सुधनवा ने कहा कि यद्धर्ममवृणी यद्धर्ममवृणीथास यद्धर्ममवृणीथास्त्वं न कामादनृतम वदी। तुमने जो धर्म का वर्ण किया, अव्रणीथा, यद्धर्मम अव्रणीथा, तुमने जो धर्म का वर्ण किया, अनृत अनृत या झूठ तुम नहीं बोले। इसलिए हे प्रहलाद दैत्यराज, दुर्लभ तुम्हारा एक ही बेटा है विरोचन, मैं इसको तुम्हें वापस करता हूँ। केवल मैं इतना चाहता हूँ कि वो जो लड़की है उसके सामने मेरे यह पैर धोए। यह इसमें जोड़ा है विदुर ने। और ब्राह्मण का ज्ञानी का तेज बड़ा होता है, जो राजा या क्षत्रिय है उसके तेज से, यह बताने के लिए भी यह कथा है। और झगड़ा तो जो केशिनी थी कन्या सुंदरी उसके लिए हुआ, लेकिन सुधन्वा ज्ञानी भी थे, उन्होंने पूरी तरह से नीचा दिखा दिया विरोचन को, और उसने कहा कि उस कुमारी की उपस्थिति में मेरे पैर ये धो दे। यहीं पर विदुर इकतीस इकतीसवें श्लोक तक सभा पर्व के इस पैंतीसवें अध्याय में महाभारत में यह कथा बताते हैं। इसलिए धृतराष्ट्र को कहते हैं कि जमीन के लिए, भूमि के लिए अनृत मत बोलो, झूठ मत तुम बोलो। जो तय हुआ है कि आधा राज्य पांडवों को दे दिया जाएगा, उसको तुम वापस करवा दो, यह समझाते हैं। तो यह इसकी सुंदर परिणति होती है महाभारत में। यह जो कला हुआ उसकी कि सुंदरी के लिए युद्ध तो हुआ और दोनों की चरित्र की यह एक सत्य निष्ठा भी है, विरोचन की भी, कि वह स्वीकार कर लेता है। अपने पिता को मध्यस्थ तो उसने बनाना स्वीकार किया और सुधन्वा ने स्वीकार किया और प्रहलाद ने उचित निर्णय सुनाया। तो सभी की इसमें चारित्रिक जो निष्ठा है, सत्य निष्ठा जो है, वह सामने आती है कि उस निर्णय को सब स्वीकार करते हैं और सुधन्वा प्राणपण जो लगाया गया था उसमें प्राणों का अभय दे देते हैं अपने मित्र विरोचन को। तो यह कहानी एक सुखद अंत में परिणत होती है। पर युद्ध इसमें स्त्री के लिए जो हुआ, कलह जो हुआ, उसका वर्णन किया गया है। इन शब्दों के साथ यह प्रसंग महाभारत का, जो उद्योग पर्व और सभा पर्व दोनों पर्वों में आता है, दोनों में ही वक्ता कहा, कथा को सुनाने वाले विदुर हैं। इसको आज समाप्त करते हैं। सभी को धन्यवाद। नमस्कार।